नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे साइकोलॉजी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों से संबंधित। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान पर क्लिक करें ताकि आने वाले हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। जी हाँ दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है, आईसीटी संबोधित करता है। सही उत्तर हो जाएगा दो number, information and communication technology को। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर है। सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर, उपयुक्त सभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, उपग्रह संप्रेषण का काम चलाता है। सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर एक मशीन है जो मनुष्य के दिमाग के समान कार्य करता है। कंप्यूटर की ये परिभाषा सही है या गलत? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर, ये परिभाषा सही है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी में सम्मिलित है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर, उपयुक्त सभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर सहाय अनुदेशन सी ए आई का प्रयोग किस अनुदेशन हेतु करना संभव है? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर, सामूहिक। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, व्यक्तिगत अनुदेशन प्रणाली पी एस आई के सोपान हैं। सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर, उपयुक्त सभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, शिक्षा तकनीकी का मुख्य रूप क्या होता है? सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर, उपयुक्त सभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अनुदेशनात्मक प्रारूप को क्या कहा जाता है? सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर, उपयुक्त सभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, शिक्षा तकनीकी का योगदान है। सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सी ए एल क्या है? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर, कंप्यूटर की सहायता से अधिगम। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्न में आईसीटी के अंतर्गत आता है। सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर, उपयुक्त सभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सी ए आई क्या है? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है? सही उत्तर होगा तीन नंबर, मॉनिटर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कीबोर्ड किस प्रकार का डिवाइस है? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर, इनपुट डिवाइस है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्रणाली उपागम में से प्रणालियां कितने प्रकार की होती है? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर, दो प्रकार की। अगला क्वेश्चन है, प्रोजेक्टर, रेडियो, टेप रिकॉर्डर किस प्रकार की सामग्री है? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर, हार्डवेयर। अगला क्वेश्चन है, चार्ट, आरेख, फोटोग्राफ किस प्रकार की सामग्री है? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर, सॉफ्टवेयर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, विभिन्न प्रकार के उपकरणों तथा उनके अनुप्रयोग से युक्त एक ऐसी तकनीकी जो सूचना सामग्री के ग्रहण, भंडारण, पुनः प्रस्तुतिकरण आदि के संपादन में सहयोग करती है को क्या कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर, सूचना संप्रेषण तकनीक। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्रथम बार किस वर्ष में सूचना संप्रेषण तकनीकी शब्द का प्रयोग किया गया था? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर, सन 1950 में। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पाठ्य पुस्तक, चित्र, मॉडल आदि किस प्रकार की सूचना तकनीकी है? सही उत्तर होगा एक नंबर, परंपरागत। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, digital video camera, personal computer, laptop आदि किस प्रकार की सूचना तकनीकी है? सही उत्तर हो जाएगा दो नंबर, आधुनिक। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एल ए एन का विस्तृत नाम क्या है? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर, लोकल एरिया नेटवर्क। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? सही उत्तर होगा तीन नंबर, सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर सहायक अनुदेशन में प्रयुक्त टेक्नोलॉजी नहीं है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, छपाई मशीन किस प्रकार की सामग्री है? सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर, हार्डवेयर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सूचना तकनीकी से संबंधित जो भी सूचनाएं जिस पेज पर देखी जाती है उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर, वेब पेज। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर शिक्षा में सहायता प्रदान करता है। सही उत्तर हो जाएगा चार नंबर, उपयुक्त सभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पेडागोजी किस दशक में प्रचलित पाठ्यक्रम था? तो सही उत्तर हो जाएगा एक नंबर, सन 1960 में। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कंप्यूटर अनुप्रयोग की सीमा कौन सी है? सही उत्तर हो जाएगा तीन नंबर, भाषा विकास। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर सहायक अनुदेश की मूल मान्यता कौन सी है? सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त सभी। दोस्तों, मैंने आज साइकोलॉजी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों से संबंधित ये वीडियो जारी किया है। आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह के video psychology, school management, GK, current GK या HINDI SAHITYA से संबंधित वीडियो प्राप्त करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय भारत।